Hello everyone, welcome to the Legal Precept channel. मैं हूं महाश्वेता पटनायक। आज मैं आपके साथ Constitution का Article 279A के ऊपर डिस्कस करूंगी। Article 279A GST Council यानी GST परिषद की बात करता है। अक्सर आप सुनते होंगे कि इस बार GST Council के मीटिंग में इसका रेट कम किया गया, इसका रेट बढ़ा दिया गया। आखिर ये GST Council क्या होता है, इसके मेंबर्स कौन-कौन होते हैं, इसके पावर्स और फंक्शन क्या-क्या होते हैं, इस सब के ऊपर आज मैं डिस्कस करूंगी। इसे डिस्कस करने से पहले अगर अभी तक आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब बटन को प्रेस करके चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को प्रेस कीजिए ताकि हर वीडियोस के नोटिफिकेशन आपको मिल सके। GST को 101st Constitutional Amendment Act के माध्यम से ही लाया गया था। इसी अमेंडमेंट से ही Constitution में कुछ आर्टिकल्स को हटाया गया, कुछ आर्टिकल्स में मॉडिफाई किया गया और कुछ नए आर्टिकल्स को इंट्रोड्यूस किया गया। उसमें से Article 279A एक आर्टिकल है। इसी आर्टिकल के माध्यम से ही एक कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडी को गठन कर दी गई थी जिसका नाम है GST Council. GST Council के कंपोजिशन, पावर, फंक्शंस सारी चीजें Article 279A में लिख दी गई है। Article 279A प्रेसिडेंट को GST Council constitute करने के लिए एम्पावर करता है। 2016 में प्रेसिडेंट ने अपने ऑर्डर से GST Council को बना दिया था। हम सभी को पता है कि 1 जुलाई 2017 से ही GST को इम्प्लीमेंट किया गया था, लेकिन GST Council को GST के इम्प्लीमेंट होने से पहले ही बना दिया गया था, क्योंकि GST Council ही डिसाइड करता है कौन से चीज़ पर टैक्स लगेगा, कौन से पर नहीं लगेगा, किस चीज़ पर कौन सा स्लैब रेट लगेगा, GST का मिनिमम और मैक्सिमम स्लैब रेट कितना होगा, सभी को क्या GST रजिस्ट्रेशन लेना होगा या नहीं लेना होगा, यानी पान वाला हो, दूध वाला हो या सब्जी वाला हो, उन्हें क्या GST रजिस्ट्रेशन लेना होगा, रजिस्ट्रेशन किसे लेना होगा या नहीं लेना होगा, इसके टर्नओवर लिमिट कितना होगा, GST जितना कलेक्ट होगा उसको स्टेट और सेंटर में कितना बांटा जाएगा, GST कंपेंसेशन सेस कितना दिया जाएगा। ये सारी बातें यानी GST से रिलेटेड सारे काम और डिसीजन GST इम्प्लीमेंट से लेकर मैनेजमेंट तक सब कुछ GST Council के माध्यम से ही होता है। इसीलिए पहले GST Council को गठन किया गया था, उसके बाद 2017 से ही GST को इम्प्लीमेंट किया गया। अब चलिए Article 279A को डिस्कस करते हैं। ये आर्टिकल थोड़ा लेंदी है लेकिन आसान है। इसमें से थोड़ा बहुत बात तो मैं अभी बोल चुकी हूँ। चलिए प्रोविजन में जो दिया है उसे डिस्कस करते हैं। Article 9A clause 1 says the President shall within 60 days from the date of commencement of the Constitution 101st Amendment Act 2016 by order constitute a council to be called the Goods and Services Tax Council. कहता है 101 संविधान संशोधन अधिनियम 2016 के प्रारंभ होने के 60 दिनों के अंदर राष्ट्रपति एक परिषद गठन के लिए आदेश देंगे। उस परिषद को GST Council कहा जाएगा। यानी क्लॉज वन प्रेसिडेंट को GST Council गठन करने के लिए एम्पावर करता है। इसके मेंबर्स कौन होते हैं? GST में लॉ बनाने का पावर सेंटर और स्टेट दोनों के पास होता है और जो GST कलेक्ट होता है उससे सेंटर और स्टेट दोनों में बांट दिया जाता है। तो फिर ये ऑब्वियस सी बात है, वो सेंटर और स्टेट्स के मेंबर्स इस काउंसिल के मेंबर होंगे। चलिए क्लॉज टू को डिस्कस करके इसके मेंबर्स कौन होते हैं जानते हैं। Clause two says the Goods and Services Tax Council shall consist of the following members, namely GST Council के मेंबर हैं द यूनियन फाइनेंस मिनिस्टर. जो यूनियन फाइनेंस मिनिस्टर होते हैं वो GST Council के चेयरमैन होते हैं। आज के डेट में फाइनेंस मिनिस्टर निर्मला सीतारमन जी हैं जो कि इस काउंसिल के चेयरमैन है। और कौन मेंबर्स होते हैं? That is Union Minister of State in charge of Revenue और फाइनेंस। आपको नाम से लग रहा होगा कि ये स्टेट का कोई पोस्ट है, लेकिन ये सेंट्रल गवर्नमेंट का पोस्ट होता है। रेवेन्यू और फाइनेंस डिपार्टमेंट के चार्ज में जो मिनिस्टर होते हैं वो इसके मेंबर होते हैं। लास्ट टाइम जो फिफ्टी सेकेंड GST Council मीटिंग हुआ था उसके मेंबर थे पंकज चौधरी। इसके साथ और कौन मेंबर रहेंगे? The Minister in charge of Finance और टैक्सेशन और any other minister nominated by each state government. यानी हर स्टेट का फाइनेंस और टैक्सेशन मिनिस्टर या और कोई सदस्य जिस स्टेट के द्वारा नॉमिनेटेड किया गया हो इसके मेंबर रहेंगे। कुल मिला के GST Council में 33 मेंबर रहेंगे, जिनमें से दो मेंबर सेंटर के रहेंगे जो कि है यूनियन फाइनेंस मिनिस्टर और यूनियन मिनिस्टर ऑफ स्टेट, और बाकी 31 मेंबर में से 28 स्टेट्स के 28 फाइनेंस मिनिस्टर और तीन यूनियन टेरिटोरीज के तीन मिनिस्टर रहेंगे। अब आपके मन में एक सवाल आ सकता है, 28 स्टेट के 28 फाइनेंस मिनिस्टर GST Council के मेंबर होंगे, ये सही है, लेकिन बाकी जो तीन मेंबर हैं वो तीन यूनियन टेरिटोरीज से क्यों आते हैं? अभी आपका ये डाउट क्लियर हो जाएगा। पहले जान लीजिए वो तीन यूनियन टेरिटोरीज कौन है, दिल्ली, पुडुचेरी और जम्मू एंड कश्मीर। ये तीनों भले ही यूनियन टेरिटोरी हैं, लेकिन इन्हें भी स्टेट में इंक्लूड किया जाएगा क्योंकि इनका अपना लेजिस्लेचर होता है। आर्टिकल 366 का क्लॉज 26 भी कहता है, State with reference to Article 246 A, 268, 269, 269A and 279A includes a union territory with legislature.
अब डाउट क्लियर हुआ GST council में टोटल कितने मेंबर होते हैं? इसमें टोटल 33 मेंबर होते हैं। अब चलिए क्लॉज थ्री को डिस्कस करते हैं।
It says the members of the Goods and Services Tax Council referred to in subclause C of clause 2 shall, as soon as may be, choose one amongst themselves to be the vice chairperson of the council for such period as they may decide. ये कहता है कि क्लॉज टू का सब क्लॉज सी में जितने मेंबर्स होंगे, यानी हर स्टेट्स और तीन यूनियन टेरिटोरी के जो मेंबर होंगे, यानी जो 31 मेंबर होंगे, उनमें से ये मेंबर्स मिलके एक को GST council का वाइस चेयरपर्सन चुनेंगे। अब क्लॉज फोर को डिस्कस करते हैं। It says the Goods and Services Tax Council shall make recommendations to the union and the states. ये कहता है GST council यूनियन और स्टेट्स को रिकमेंड देगी। GST council सिर्फ रिकमेंडेशन दे सकती है, ये जरूरी नहीं है कि GST council जो रिकमेंडेशन देगी उसे माना जाएगा। किस बात के लिए ये रिकमेंडेशन देगी, चलिए डिस्कस करते हैं। Sub clause A says the taxes, cesses and surcharges levied by the union, the states and the local bodies which may be subsumed in the goods and services tax. ये कहता है कि यूनियन, स्टेट्स और लोकल बॉडीज के द्वारा जो टैक्सेस, सेसेस और सरचार्जेस लगाया जाता है उसमें से कौन सा टैक्सेस, सेसेस और सरचार्जेस को GST में मर्ज किया जाए, ये बात GST council रिकमेंड करेगी। और क्या कहता है, Sub clause B says the goods and services that may be subjected to or exempted from the goods and services tax, यानी GST में कौन से गुड्स और सर्विसेज को टैक्सेबल किया जाए और कौन से गुड्स और सर्विसेज को GST से एग्जेम्प्टेड किया जाए, ये सब बात GST council रिकमेंड करेगी। और क्या रिकमेंड करेगी, Sub clause C says model goods and services tax laws, principles of levy, apportionment of goods and services tax levied and supplied in the course of interstate trade or commerce under Article 269A and the principles that govern the place of supply. ये कहता है कि GST लॉ का मॉडल टैक्स लेवी करने के लिए जो प्रिंसिपल बनेंगे, इंटरस्टेट सप्लाई में जो भी टैक्स सेंटर और स्टेट में बांटा जाएगा और प्लेस ऑफ सप्लाई को लेकर जो भी प्रिंसिपल्स बनेगा, इसे GST council ही रिकमेंड करेगी। ये बात आर्टिकल 269 ए में ऑलरेडी डिस्कस कर चुकी हूँ। ये और क्या करेगी, Clause D says the threshold limit of turnover below which goods and services may be exempted from goods and services tax.
यानी GST council recommend करेगी कितने लिमिट के टर्नओवर पर एग्जेम्प्टेड है और कितने लिमिट के ऊपर टैक्सेबल है। जैसे कि कहाँ पर 20 लाख है, कहाँ पर 40 लाख है, ये सब बात GST council recommend करेगी। अब सब क्लोज ई को चलते हैं। It says the rates including floor rates with bands of goods and services tax. यानी किस गुड्स या सर्विस पर कितना रेट से टैक्स लगेगा ये भी GST council तय करेगी। जैसे कि किस पर पाँच परसेंट, किस पर बारह परसेंट या अठारह परसेंट या अट्ठाईस परसेंट कितना लगेगा, ये सब GST council recommend करेगी। अब सब क्लॉज एफ को आते हैं। ये कहता है any special rate और rates for a specified period to raise additional resources during any natural calamity और डिजास्टर। ये कहता है कि कभी कोई प्राकृतिक आपदा आ गई, जैसे कि कोविड के समय हुआ था,
उसके दौरान एडिशनल रिसोर्सेज की जरूरत पड़ती है, तो उस समय के लिए स्पेशल रेट कितना लगेगा ये सब GST council तय करती है। स्पेशल रेट यानी जो रेट हमेशा नहीं रहेगा, ये इमरजेंसी केस में होता है।
अब सब क्लॉज जी को चलते हैं। It says special provision with respect to the states of Arunachal Pradesh, Assam, Jammu and Kashmir, Manipur, Meghalaya, Mizoram, Nagaland, Sikkim, Tripura, Himachal Pradesh and Uttarakhand. Sub clause G कहता है इन सब स्टेट्स के लिए स्पेशल प्रोविजन GST council ही रिकमेंड करेगी। अब सब क्लॉज एच को चलते हैं। Sub clause H says any other matter relating to the goods and services tax as the council may decide. ये कहता है GST को लेकर और कोई मैटर होगा तो उस पर GST council decision ले सकती है। यानी सब क्लॉज ए टू जी तक तो मैटर पर GST council recommend करेगी, उसे छोड़कर अगर और कोई GST से रिलेटेड मैटर होगा उस पर GST council recommend कर सकती है। क्लॉज फोर थोड़ा बड़ा था लेकिन इसे डिस्कस करना भी तो ज़रूरी था। एक बात याद रखिए, ये ज़रूरी नहीं है कि GST council जो रिकमेंड करेगी वो सेंटर और स्टेट मानेंगे। अगर सेंटर और स्टेट को लगता है कि GST council ने जो रिकमेंड किया है ऐसा करना ज़रूरी है तो नोटिफिकेशन इशू करके उसे इम्प्लीमेंट किया जाएगा। अब क्लॉज फाइव को डिस्कस करते हैं। Clause five says the goods and services tax council shall recommend the date on which the goods and services tax be levied on petroleum crude, high speed diesel, motor spirit, natural gas and aviation turbine fuel. Petroleum crude, high speed diesel, petrol, natural gas और एविएशन टर्बाइन फ्यूल के ऊपर अभी तक GST नहीं लग रहा है, लेकिन GST council जब चाहेगी कि इन पर भी GST लगेगा वो उस डेट को रिकमेंड करेगी। इसके बारे में ऑलरेडी आर्टिकल 246 ए में डिस्कस कर चुकी हूँ। आर्टिकल 246 का एक्सप्लेनेशन तो यही कहता है। अब क्लॉज सिक्स को चलते हैं। ये कहता है while discharging the functions conferred by this article The Goods and Services Tax Council shall be guided by the need for a harmonized structure of the goods and services tax and for the development of a harmonized national market for goods and services. ये कहता है कि जब GST council इस आर्टिकल के मुताबिक अपना काम कर रही होगी, उसे हार्मोनाइज स्ट्रक्चर ऑफ GST को ध्यान में रख के करना होगा, जिससे कि गुड्स और सर्विसेज का एक हार्मोनाइज्ड नेशनल मार्केट डेवलप हो सके। GST लाने का मकसद यही था कि एक हार्मोनाइज्ड नेशनल मार्केट बन सके, that is one nation and one tax. अब क्लॉज सेवन को चलते हैं। It says one half of the total number of members of the Goods and Services Tax Council shall constitute the quorum at its meeting. Quorum का मतलब क्या होता है? मीटिंग में कम से कम इतने मेंबर का रहना ज़रूरी है। क्लॉज सेवन कहता है GST council में टोटल जितने भी मेंबर्स होंगे उनका वन हाफ यानी फिफ्टी परसेंट मेंबर मीटिंग में कोरम कंस्टिट्यूट करेंगे। अब क्लॉज एट को चलते हैं। ये कहता है the Goods and Services Tax Council shall determine the procedure in the performance of its functions. Clause eight कहता है कि GST council अपने फंक्शन को करते हुए जो भी प्रोसीजर फॉलो करेगी उसे GST council ही डिटरमाइन करेगी। अब क्लॉज नाइन को चलते हैं। ये कहता है every decision of the Goods and Services Tax Council shall be taken at a meeting by a majority of not less than three-fourths of the weighted votes of the members present and voting in accordance with the following principles, namely, the vote of the central government shall have a weightage of one-third of the total votes cast, and the votes of all the state governments taken together shall have a weightage of two-thirds of the total votes cast in that meeting. Clause nine कहता है GST council अपने डिसीजन को कैसे लेती है। GST council में कोई डिसीजन पास करने के लिए three fourth of the majority weighted votes यानी पचहत्तर परसेंट मेजोरिटी वेटेड वोट्स होनी चाहिए। सेंट्रल गवर्नमेंट का वन थर्ड वेटेज होता है और स्टेट गवर्नमेंट्स का टू थर्ड वेटेज होता है। GST council में अगर कोई डिसीजन को पास करना है तो कम से कम थ्री फोर्थ यानी पचहत्तर परसेंट की मेजोरिटी होनी चाहिए। अब क्लॉज टेन को चलते हैं। ये कहता है no act or proceedings of the Goods and Services Tax Council shall be invalid merely by reason of any vacancy in or any defect in the constitution of the council or any defect in the appointment of a person as a member of the council or any procedural irregularity of the council not affecting the merits of the case. Clause ten कहता है कि GST council का कोई भी एक्ट और प्रोसीडिंग को इनवैलिड नहीं माना जाएगा, केवल इस वजह से कि GST COUNCIL का जब गठन हुआ था तब एक वैकेंसी थी या उसमें कोई डिफेक्ट था, इस वजह से इसे इनवैलिड नहीं माना जाएगा। या गलत तरीके से किसी को GST COUNCIL का मेंबर बना दिया या अपने कार्य करने के समय कोई प्रोसीजरल इरेगुलरिटी कर दी, यानी GST COUNCIL ने जो प्रोसीजर को डिटरमाइन किया था उसको फॉलो नहीं किया, इस वजह से इसे इनवैलिड नहीं किया जाएगा। अब क्लॉज 11 यानी इसी आर्टिकल का लास्ट क्लॉज को डिस्कस करते हैं। ये कहता है the Goods and Services Tax Council shall establish a mechanism to adjudicate any dispute between the Government of India and one or more states or between the Government of India and any state or states on one side and one or more other states on the other side, or between two or more states arising out of the recommendations of the council or implementation thereof. ये कहता है अगर GST COUNCIL ने कोई रिकमेंडेशन दिया है और उस रिकमेंडेशन को लेकर गवर्नमेंट ऑफ इंडिया यानी सेंटर और एक या उससे ज़्यादा स्टेट के बीच या सेंटर और किसी स्टेट या बहुत सारे स्टेट के बीच जहाँ पर सेंटर नहीं है या एक और बहुत सारे स्टेट या दो और बहुत सारे स्टेट के बीच कोई डिस्प्यूट होता है तो उस डिस्प्यूट को एडजुडिकेट करने के लिए GST COUNCIL एक मैकेनिज्म एस्टेब्लिश करेगी। ये था आर्टिकल 279 ए। वीडियो थोड़ा बड़ा हो गया क्योंकि आर्टिकल में 11 क्लॉजेस और कुछ क्लॉजेस के सब क्लॉजेस भी हैं। जितना हो सका उसे आसान तरीके से और ब्रीफली समझाने की कोशिश की हूँ। आज के वीडियो को यहीं पे एंड करती हूँ। अगर आपको ये वीडियो थोड़ा सा भी इंफॉर्मेटिव लगे तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर कीजिए। Good bye friends.